हर बार कुछ ऐसी खबरें हाथ में आती हैं कि आप लोगों को टेंशन रहती है कि कनाडा में पता नहीं क्या होगा या आज हम अगर कनाडा जा रहे हैं तो उसमें क्या रहेगा। तो आज की वीडियो में एक अच्छी खबर आप सभी के लिए लेके आया हूँ और दो ऐसे अपडेट्स हैं जो मेरे हिसाब से आपके लिए ज़रूरी है। सो मेक श्योर वीडियो पूरी देखिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आने वाले दिनों में भी आपको ऐसे अपडेट्स मिलती रहेंगी। सो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे अच्छी गुड न्यूज़ जो आज की डेट में आपको शेयर कर रहा हूँ, कनाडा गवर्नमेंट ये प्लान कर रही है कि जो वहाँ पे टेम्परेरी रेजिडेंस पे बैठे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो Work Permit है, जिनको काफ़ी टाइम हो चुका है, मतलब एक क्राइटेरिया जो है फुलफिल हो चुका है, उनका ये प्लान है कि शायद इस साल में वो ज़्यादा क्वांटिटी में उन लोगों को पीआर कर देंगे। मतलब कि जो स्टूडेंट्स हैं जो visitor visa पे गए थे या उन्होंने Work Permit में कन्वर्ट किया, जो लीगल वे से, इलीगल वालों की किसी की बात नहीं कर रहा, जो लीगल वे वाले हैं, जो स्टूडेंट्स पे बैठे हैं, जो Work Permit पे बैठे हैं, हो सकता है अगर उनको एक एक साल भी हो चुका है या दो दो साल भी हो चुके हैं, हो सकता है उनके लिए ये गुड न्यूज़ हो। आने वाले दिनों में आपको पक्का कर दिया जाए, परमानेंट रेजिडेंस दे दिया जाए, चाहे आपको वहाँ पे 5 साल हुए हैं, चाहे आपको 2 साल हुए हैं, तो आपके लिए ये प्लस पॉइंट रह सकता है। सो मेक श्योर कोई भी एक छोटी सी सजेशन दे रहा हूँ अपने भाइयों को, मेक श्योर कि वहाँ पे कोई भी रूल्स वगैरह या कोई ऐसी चीज़ मत कर देना जो आपकी पीआर पे इफेक्ट करे। सो कोई भी ऐसी शरारत मत करना। मेक श्योर कि आपके लिए ये जो न्यूज़ है आने वाले दिनों में आपके लिए गुड न्यूज़ ही बने। सेकेंड अपडेट की बात करें तो जो वो है 2018 से लेकर 2023 तक का जो रिकॉर्ड है, उसमें सबसे ज़्यादा बिजनेस प्रोग्राम में जो लोग गए हैं, जो स्टूडेंट्स गए हैं, वो लगभग 8 लाख के आसपास है, जो कि टोटल स्टूडेंट्स का 27% बनता है, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। सो उनको हो सकता है थोड़ा सा पीआर में टाइम लगे। एक चीज़ सिंपल सी समझो यार, आज की डेट में कनाडा में जो सेंसिटिव केसेस हैं, लाइक हेल्थ सेक्टर हो गया या ट्रेड सेक्टर हो गया, उन चीज़ों के ऊपर बहुत कम लोग हैं जो वहाँ पे जा रहे हैं, जबकि वो सबसे ज़्यादा डिमांडिंग जॉब्स है। और उनको तो शायद अगर एक साल की स्टडी और एक साल का Work Permit में मिल जाए तो शायद दूसरे साल में वो पीआर भी हो सकते हैं। सो सजेशन मेरे भाइयों को वही है, जो लोग जाना चाहते हैं अपना जो बिजनेस प्रोग्राम्स लेके जा रहे हैं जिसमें सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में लोग जा चुके हैं, उनकी डिमांड वहाँ पे हो सकता है इन फ्यूचर कम हो, आपको पीआर में प्रॉब्लम आए, आपको वर्क के लिए, Work Permit के लिए इन चीज़ों में प्रॉब्लम आए, क्योंकि 27% एक बहुत बड़ा नंबर है। और जबकि जो डिमांडेड जॉब्स हैं, या कि हेल्थ सेक्टर को लेके, चाइल्डहुड एजुकेटर को लेके, ठीक है ना, हॉस्पिटल्स को लेके, उन चीज़ों में बहुत लोग कम हैं। सो जहाँ पे अगर आप कनाडा की रिक्वायरमेंट पूरी करते हो, उनके कंट्री में कुछ योगदान डालते हो जो कि हेल्थ सेक्टर में सबसे बेस्ट हो सकता है, अगर आप उस फील्ड से हो तो आप वो कोर्स चूज़ करोगे ना, तो आपको शायद ज़्यादा चांसेस है कि आपको बाकियों के मुकाबले कम परेशान होना पड़े और जल्द से जल्द पीआर मिल जाए। सो मेक श्योर इन चीज़ों का जो मेरे भाई, जो मेरे दोस्त कनाडा में एज ए स्टूडेंट जा रहे हैं या Work Permit पे जा रहे हैं, हेल्थ सेक्टर को, ट्रेड सेक्टर को, इन चीज़ों को थोड़ा सा कैच करो। जिन चीज़ों की डिमांड सबसे ज़्यादा उस चीज़ को थोड़ा सा स्टडी करो। अगर आपकी स्टडी या जो इंडिया में आपकी स्टडी है या जिस कंट्री में भी बैठे हो, अगर आपकी फील्ड्स थोड़ी बहुत ही नॉलेज आपकी उस चीज़ में मैच करती है तो गो फॉर that programme. जबकि सबसे ज़्यादा जो बिजनेस प्रोग्राम में जा रहे हैं कि हमको कनाडा जाना है तो मोस्टली वो बिजनेस प्रोग्राम्स ही ले रहे हैं, जो कि एक मेरे को लगता है आने वाले दिनों में एक नेगेटिव इंप्रेशन उन लोगों के लिए पड़ सकता है, क्योंकि क्वांटिटी जो है 8 लाख स्टूडेंट्स सिर्फ और सिर्फ बिजनेस प्रोग्राम में एक बहुत बड़ा नंबर है। पूरे स्टूडेंट्स का 27% जो है वो बनता है। लास्ट अपडेट की बात करें तो एक छोटी सी अपडेट ये है कि आज के डेट में बहुत लोग जो है जो visitor visa पे जा रहे हैं, वहाँ पे जाके असाइलम ले रहे हैं, इलीगल हो रहे हैं या कन्वर्ट कर रहे हैं, अपना visitor visa कन्वर्ट करने का प्लान कर रहे हैं। जैसे आज भी मेरे को कई भाइयों के कॉल है कि सर हम वीज़ा के लिए फाइल अप्लाई करना चाहते हैं visitor visa का, Work Permit यहाँ पे कॉस्टली है तो वहाँ पे जाके LMIA ले लेंगे या Work Permit ले लेंगे या स्टूडेंट का केस डालेंगे। तो उनको छोटी सी ये एक सजेशन दे रहा हूँ और ये अपडेट भी समझ लो। आने वाले दिनों में या आज के डेट में भी बात करूँ तो कन्वर्ट करना, जो कन्वर्जन है, ठीक है ना, tourist visa पे गए हो, और tourist visa आपने जो फाइल में प्रेजेंट किया कि आप घूमने जा रहे हो, अब जब वहाँ पे आप जाके कन्वर्ट करना चाहते हो, जो कन्वर्जन करना चाहते हो, उस पर थोड़े से नहीं आपको काफ़ी प्रॉब्लम्स आने वाले हैं। अगर आप स्टूडेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हो या आपको लगता है कि कॉलेज में जाऊँगा, फीस भरूंगा और मेरे को स्टडी परमिट मिल जाएगा, भाई ऐसा नहीं है। आप टूरिस्ट पे गए थे, आपका tourist visa लगा, आपको स्टडी के लिए करना है तो आपको बिल्कुल जीरो से स्टार्टिंग से आपको पूरी फाइल जो है एज ए स्टूडेंट प्रोसेस करनी पड़ेगी। वो आप इंडिया में बैठ के कर लो, वो आप कनाडा में बैठ कर कर लो, और चाहे Work Permit के लिए। ये बहुत रेयर केसेस है, जो कन्वर्जन होती है वो बहुत कम होती है। इसके लिए पूरी इन्फॉर्मेशन आने वाले दिनों में भी आपको शेयर करूंगा। सो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। जो मेरे भाई visitor visa पे टूरिस्ट पे जाना चाहते हैं उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आने वाले दिनों में हो सकती है, जिनके माइंड में ये है कि वो जाके वहाँ पे स्टडी या Work Permit में कन्वर्ट करवा लेंगे। सो मेक श्योर इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना। इन चीज़ों के ऊपर गवर्नमेंट अभी काफ़ी स्ट्रिक्ट हो रही है, इमिग्रेशन काफ़ी अभी इन चीज़ों के ऊपर ध्यान दे रहे हैं कि ज़्यादा केसेस में जो लोग हैं वो टूरिस्ट पे आ रहे हैं, यहाँ पे एक असाइलम डाल रहे हैं या फिर Work Permit में कन्वर्ट कराने की कोशिश कर रहे हैं। सो काफ़ी चीज़ें जिनके ऊपर थोड़े से आने वाले दिनों में स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जा सकते हैं। सो आज के वीडियो में बस यही छोटी सी अपडेट थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक्स, कुछ नए अपडेट्स के साथ। टिल then नमस्कार।